अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
महेंद्रगढ़ में राजपूत समाज को एकजुट करने को लेकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया। विनोद तंवरपाली ने कहा कि काफी दिनों से कुछ लोग यह भ्रांतियां फैला रहे हैं कि राजपूत समाज एक नहीं हो सकते। उन्होंने बताया कि कुछ राजनीति के लोग इसको दो फाड़ करने में जुटे हुए हैं। इसी को लेकर महेंद्रगढ़ पीडब्ल्यूडी रेस्ट हाउस में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया, जिसमें राजपूत समाज के लोगों ने हिस्सा लिया। उन्होंने बताया कि 20 जनवरी को सतनाली में 11 बजे राजपूत समाज के लोगों को इकट्ठा किया जाएगा। राजपूत समाज में हो रही दो फाड़ को खत्म करने की कोशिश की जाएगी और पूरे राजपूत समाज को एक करने की कोशिश करेंगे। उन्होंने ज्यादा से ज्यादा राजपूत समाज और इसके अलावा सभी समाज के लोगों को सतनाली में 11 बजे पहुंचने को कहा, जिससे कि हो रहे सभी आपसी भेदभाव को और भाईचारे को कायम रखा जा सके।
सर बताइए, जैसे आज पीडब्ल्यूडी रेस्ट हाउस में आपने प्रेस वार्ता का आयोजन करवाया है, किस कारणों को लेकर करवाया है?
देखिए, आज हमने महेंद्रगढ़ के जिला राजपूत समाज को एकीकरण के लिए विषय पे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और मैं आपको इसके बारे में जानकारी देना चाहता हूँ। मैं विनोद तंवर पाली समाज का एक हिस्सा हूँ। इस वजह से हमारे को एक पीड़ा हुई कि हमारा समाज दो सभाओं के बीच में कहीं खंडित हो रहा है और पिछले काफ़ी कई समय से दो मीटिंगें भी हुई जिसमें एकीकरण का प्रयास किया गया, लेकिन अब ये जो तीसरी मीटिंग का आयोजन हो रहा है सतनाली में माँ जमुआई माता के मंदिर में 20 तारीख को जनवरी को इतवार को, उस इस मीटिंग के अंदर लगभग समाज के सामने सब पारदर्शिता की बातें लगभग सामने आ चुकी हैं और ये सारी जो एकीकरण की बात है ये समाज के ऊपर छोड़ दी गई है। समाज इन दोनों सभाओं से सवाल करेगा और उनको समझाएगा और इनका एक करने का प्रयास करेगा, क्योंकि महेंद्रगढ़ जिला के अंदर लगभग चौंसठ गांव है राजपूतों का और अस्सी हज़ार के लगभग नियर अबाउट राजपूतों की जनसंख्या है और इसी लिहाज से जो समाज की एकता को लेकर हम लोगों ने ये एक जिम्मेवारी और नैतिकता का फ़र्ज समझ के अपने आप पर समाज को एकजुट करने का प्रयास किया है। उसी कड़ी में आज हमारे साथ में, मेरे साथ में विशेष तौर से दो पार्षद, हमारा विक्की तंवर प्रतिनिधित्व, हमारी बहन रेनू रीना रितु रितु के भाई विक्की तंवर खुडाना से और हमारे सतपाल भाई पार्षद, दो हमारे समाज के इस मुख्य समाज के पार्षद हैं और एक तीसरा पार्षद हमारा नांगल चौधरी से, उनकी दादी एक्सपायर होगी। नहीं, तीन पार्षदों के साथ अब समाज के लोगों के साथ आज हमने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और 20 तारीख का मुख्य लक्ष्य हमारा यही है, समाज को एक रूप में, एक सूत्र में बांधना।
सर एक बात बताइए, जैसे क्या कारण रहा होगा कि राजपूत समाज को दो फाड़ों में, दो भागों में बंटना पड़ा, किसको जिम्मेदार ठहराते हैं इस चीज़ के लिए?
देखिए, मैं ये कहूँगा कि कुछ समाज के अग्रणी व्यक्तियों में असमंजस की स्थिति होना, और कुछ राजनीतिक लोगों के षड्यंत्र की भी मैं इसमें चालबाजी समझूंगा, क्योंकि राजनीतिक पार्टियां और राजनीतिक लोग समाज को इस्तेमाल करते हैं। उन्होंने कुछ अग्रणी लोगों को पकड़कर समाज को तोड़ने का प्रयास किया है। अब हम उन लोगों को समझा रहे हैं कि ऐसा राजनीतिक पार्टियों में समाज को नहीं बांटना चाहिए। जब समय आएगा चुनाव का, उस समय कहीं भी अपने प्रजातंत्र में जिस तरह एक लोकतंत्र प्रणाली के अंदर हक अधिकार होता है, उसके हिसाब से आप वोट कहीं भी डालें, लेकिन समाज को एकजुटता के रूप में हमेशा बनाए रखें। और यही अपील हम समाज के दोनों सभा जो हैं उनसे भी कर रहे हैं और सभी लोगों को समझा रहे हैं। और समाज इस पीड़ा से गुजर रहा है और समाज अब प्रयास कर रहा है। और समाज में एक बात और कहता हूँ कि गुस्से में भी है इस बात को लेकर कि ऐसा समाज के साथ क्यों हो रहा है। लेकिन मैं राजनीतिक लोगों से भी कहना चाहता हूं कि वो अपने राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए, अपने स्वार्थ के लिए वो समाज को ना तोड़े, क्योंकि समाज एक बहुत बड़ी ताकत होती है। और विशेष तौर से मैं राजपूत समाज के लिए, क्षेत्र के और देश के लिए कहता हूं कि राजपूत एक ऐसी कौम है, एक ऐसा समाज है पूरे क्षेत्र और देश समाज के लिए एक क्षत्रिय समाज ऐसा है जो सेवा और पूरी सुरक्षा देता है। तो ऐसे समाज को एकजुट होने का प्रयास करवाएंगे हम और हम इस मुहिम में लगे हुए हैं। दो बैठकें पहले हो चुकी हैं और ये बैठक मेरे ख्याल से निर्णायक होगी और इसमें एकता का सूत्र में हम बांधने का प्रयास पूरा करेंगे।
महेंद्रगढ़ से ब्यूरो हेड किशन सैनी की रिपोर्ट, HAR NEWS हरियाणा।